भारतीय जनता पार्टी द्वारा लगातार कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के कुरुक्षेत्र जिला इकाई के अध्यक्ष रवि बातान को दूसरी बार जिले की कमान दी गई है। पहले वे जिला अध्यक्ष बने जब ओम प्रकाश धनखड़ भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष थे और अब कुरुक्षेत्र से सांसद nayabsaini जब भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बने तो उन्होंने भी दोबारा से रवि बातान पर अपना विश्वास रखा। युवा नेता और भाजपा के जिला अध्यक्ष रवि बातान हमेशा विवादों से परे रहकर केवल पार्टी और संगठन के कार्य में जुटे रहते हैं। इसी बीच पत्रकारों से बातचीत करते हुए रवि बतान ने 15 जनवरी से लेकर 28 फरवरी तक कुरुक्षेत्र जिले में भारतीय जनता पार्टी द्वारा आयोजित होने वाले कार्यक्रमों के बारे में विस्तार से जानकारी दी।
आ, सबसे पहले तो दर्शकों को मेरा नमस्कार। और जैसे कि आपने कहा कि चुनावी वर्ष है, मैं कहूँगा कि चुनाव में ज़्यादा समय नहीं है और भारतीय जनता पार्टी सिर्फ इसलिए काम नहीं करती कि चुनावी वर्ष है, वो लगातार अपने कार्यकर्ताओं को सक्रिय रखती है। इसी के निमित्त आज हमने एक डिसाइड किया कि 16 तारीख को पूरे जिला की एक बड़ी बैठक, जिसको जिला कार्यकारिणी कहूँ या जिला परिषद कहूँ, कि उसकी एक बैठक सेक्टर आठ में स्वामी जी के आश्रम में, स्वास्थ्यानंद जी के आश्रम में मैंने रखी है, जिसमें माननीय प्रदेश अध्यक्ष श्री nayabsaini जी रहेंगे और उनके नेतृत्व में पूरे प्रदेश में विभिन्न जो कार्यक्रम है, हमारी एक बैठक सैनी समाज में अभी हुई थी, तो उसके नाते बहुत से कार्यक्रम हैं जो आगामी आने वाले दिनों में चलेंगे। जैसे कि एक शक्ति वंदन के नाते, जिसमें जिले से दस महिलाएं दस पुरुष की एक टीम गठित की है और सतारह तारीख को उनका गुरु कमल में गुड़गांवा में प्रशिक्षण होगा और प्रशिक्षण के बाद वो जो इस जिले में रहने वाले जितने लोग हैं, एनजीओ हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाएं हैं, उनसे संपर्क में जाएंगी, उनको अपने साथ जोड़ेंगी, अपनी विचारधारा से जोड़ेंगी और जो भी उनको कुछ लगता होगा कि कोई सुधार की आवश्यकता, इस तरह के काम हमारे बीस कार्यकर्ता लगातार इस फील्ड में रहेंगे। इसी के साथ साथ आज से चौदह से बाईस तक, आप सभी को पता होगा कि बाईस जनवरी को श्री राम मंदिर जी का जो शिलान्यास होने जा रहा है, उसका, उसके नाते एक सभी मंदिरों में कुरुक्षेत्र जिला के चौदह जनवरी से बाईस जनवरी तक स्वच्छता अभियान चलेगा और इस स्वच्छता अभियान के साथ साथ बाईस तारीख को सभी जिला के प्रमुख नेता किसी न किसी मंदिर में रहेंगे, इसकी सूची हम बना रहे हैं और वहां पे बैठ के उस सारे भव्य कार्यक्रम को लाइव देखेंगे।
कार्यकर्ता सफाई अभियान में जुड़ेंगे, मंदिरों में कार्यकर्ता जाएंगे, पार्टी के कार्यकर्ता सफाई करने मंदिरों में जाएंगे, ऐसे कुछ आदेश है।
हाँ, मैं वही बता रहा हूँ ना कि चौदह से लेके बाईस तक स्वच्छता अभियान चलेगा और बाईस तारीख को हर मंदिर में बैठ के जब भी वो जो समय है उसको लाइव वहां से देखेंगे। माननीय प्रधानमंत्री जी जो भी श्री राम मंदिर जी से जो लिंक आएगा लाइव, वो हर मंदिर में बैठ के और पांच दीवे उस मंदिर में लगाएंगे।
क्या अपील करेंगे जिला वासियों से बाईस जनवरी को लेकर?
आ, मैं तो सिर्फ ये नहीं कि भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारियों से अपील करूंगा। देखो, एक सनातन धर्म के नाते एक बहुत बड़ी दिवाली की तरह इसको मनाया जाना चाहिए कि कई पीढ़ियों के संघर्ष के बाद आज वो होने जा रहा है जिसका सपना सभी हिंदू धर्म के, सनातन धर्म के नाते देखा था, और वो 22 जनवरी को वो सपना पूरा होने जा रहा है। तो मैं कहूँगा कि इस वर्ष की दिवाली 22 जनवरी को मनाई जाए। और इसके साथ साथ नमो ऐप एक ड्राइव चल रही है हमारी, विकसित भारत एम्बेसडर। हर कार्यकर्ता को ये कहा गया कि हर कार्यकर्ता ने 10 नए विकसित भारत एम्बेसडर के साथ जोड़ने हैं, जो आने वाली जो भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति है, जो जो सरकार ने जो काम किए, जो मोदी जी ने जो काम किए, वो लोगों तक पहुंचाने के लिए एक ऐप के थ्रू वो जोड़ेंगे और उसके ऊपर जो भी सारा कंटेंट आएगा वो शेयर करके लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे। साथ ही साथ माइक्रो डोनेशन पाँच रुपए से लेके दो हजार रुपए तक का डोनेशन एक सरल ऐप के माध्यम से होगा और सभी कार्यकर्ता उसमें जुटे हुए हैं। जैसे मैंने अब तक पैंतीस सौ बारह कार्यकर्ताओं के थ्रू पैंतीस सौ रुपये का डोनेशन करवाया, उसमें किसी ने सौ रुपये भी दिए, किसी ने पाँच रुपये भी दिए और किसी ने दो सौ रुपये भी दिए। इसी तरह हर कार्यकर्ता को टारगेट दिया गया कि वो माइक्रो डोनेशन नमो ऐप के थ्रू माइक्रो डोनेशन कराएं। उसके बाद एक वॉल पेंटिंग का अभियान जो शुरू होने जा रहा है, जिसमें एक बार फिर से मोदी सरकार, ये बूथों पे, हर बूथ पे पांच जगह ये पुतवाया जाएगा और ये कोई नहीं कि किसी पेंटर से कराना, खुद कार्यकर्ता अपने हाथ से लिखेगा एक बार फिर से मोदी सरकार, जिसका पंद्रह तारीख को राष्ट्रीय अध्यक्ष जी शुरुआत करेंगे। सोलह तारीख को माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी और सांसद श्री nayabsaini जी कुरुक्षेत्र जिले से उसकी शुरुआत करेंगे। वो जो बूथ नंबर है वो अभी मैं आपको बता दूंगा। और सतारह तारीख को सभी विधायक सांसद उसको करेंगे और अठारह तारीख को जो भी जिला के कार्यकर्ता हैं सभी अपने बूथों पे इस कार्यक्रम को करेंगे। ये पहला फेज है। उसके बाद सेकंड फेज में हाईवे, हर जिले में हजार स्थान हमने चिन्हित करने हैं जहां पे इसको आ, किसी प्रोफेशनल के थ्रू से स्लोगन्स को लिखवाया जाएगा। और थर्ड फेज में डिजिटल फेज होगा, जिसमें डिजिटल रूप में, फ्लैक्स के रूप में या डिजिटल एडवर्टाइजमेंट के रूप में इसको हर जगह जिले में फैलाया जाएगा। इसके साथ साथ 25 जनवरी को हर विधानसभा में युवा सम्मेलन, कम से कम हजार की संख्या का चारों की चारों विधानसभा में एक युवा सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। और 28 फरवरी को माननीय प्रधानमंत्री जी की मन की बात सुनी जाएगी। और जैसे माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेश हैं, जब मन की बात के बाद वहीं पे उस बूथ पे रहने वाले जो लाभार्थी हैं, जिनको सरकार से कोई भी लाभ मिला, उनसे संपर्क करेंगे, उनके घर तक जाएंगे। तो ये आगामी कार्यक्रम है जो इस जिले में रहने वाले हैं।
एक बहुत बड़ी योजना माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना, उसी तरह आज पूरे प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना, जिसके निमित्त एक कैटेगरी है, जैसे कारपेंटर हो गया, धोबी हो गया, नाई हो गया, ताला बनाने वाले हो गए, माला बुनने वाले हो गए, कारपेंटर्स हो गए, ऐसे 18 जो सिलेक्टेड स्किल्स के लोग हैं उनको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया जा रहा है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद उनकी ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग जब वो करेंगे तो उनको पर डे पाँच सौ पचास रुपये दिए जाएंगे और उसके साथ साथ जब उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी तो पंद्रह हज़ार रुपये की टूल किट उनको दी जाएगी। उसके बाद उनको अपने व्यवसाय को करने के लिए पहले एक लाख का लोन और उसके बाद दो लाख का, टोटल तीन लाख रुपए का लोन उसको अपने कार्य को बढ़ाने के लिए दिया जाएगा।